अंतरिक्ष में आत्मनिर्भर भारत की एक और छलांग, जो देश को बेमिसाल ताकत देने के साथ साथ SPACE मिशन की लागत को भी कम कर देगा। इसरो ने ऐसा कारनामा कर दिया है कि पूरी दुनिया आ गई है सदमे में। इसरो ने विकसित कर ली है ऐसी तकनीक जिसने NASA की भी नींदें उड़ा दी हैं। दोस्तों, जहां एक तरफ पूरी दुनिया की निगाहें चंद्रयान थ्री पर टिकी हुई हैं, वहीं इसरो ने SPACE में एक ऐसा मिलिट्री पावर प्रोजेक्ट बना लिया है जिससे भारत की ताकत अब कई गुना बढ़ने वाली है। अभी तक पाकिस्तान और चीन अक्सर हमें परमाणु मिसाइल की धमकियां दिया करते थे, लेकिन अब भारत के पास एक ऐसा हथियार आ गया है जिससे अमेरिका भी हमसे उलझने से पहले सौ बार सोचेगा। एक तरफ जहां चीन हमारी डी आर डी ओ की जासूसी करने के फिराक में था, लेकिन हमारे इस मिशन से चीन चारों खाने चित हो गया है। एक ऐसी तकनीक जो पलक झपकते ही किसी भी युद्ध की दिशा को ही बदल देगी। दुश्मन के किसी भी मिसाइल, फाइटर जेट, ड्रोन को मिट्टी में मिला सकती है। इसरो का सैटेलाइट किलर दुश्मन के किसी भी सैटेलाइट को मार गिराने में सक्षम है और इस हथियार का नाम है टी एस टी ओ। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि ये आखिर टी एस टी ओ है क्या? तो आपको बता दूं कि टी एस टी ओ का मतलब है two stage two orbital system. ये एक ऐसा जेट है जिसकी खूबियों ने पूरी दुनिया को हक्का बक्का कर दिया है। अगर इसकी खूबियों की बात करें तो भारत का यह हथियार बिजली की रफ्तार से उड़ सकता है, जहां अभी तक दुनिया के सभी लड़ाकू विमान सिर्फ सुपरसोनिक रफ्तार से चलते हैं, तो वहीं इसरो के इस हथियार की रफ्तार साउंड से दस गुना ज़्यादा है, जिससे पलक झपकते ही यह दुनिया के किसी भी कोने में जाकर अपने सभी मिशन को अंजाम दे सकता है। आमतौर पर दुश्मन को हमारे आने का पता उसकी लंबी दूरी वाले रडारों से लगता है, लेकिन दुनिया का कोई भी रडार इसरो के इस हथियार को नहीं पकड़ सकता। जब तक दुश्मन को इसके आने की आहट मिलेगी, उससे पहले ही यह दुश्मनों का काम तमाम कर चुका होगा। अभी तक दुनिया में ऐसा कोई भी जेट नहीं बना जो भारत के इस हथियार को टक्कर दे सके। आजकल दुनिया का हर देश अपनी ज़्यादा से ज़्यादा सैटेलाइट को भेजकर अंतरिक्ष का बादशाह बनना चाहता है। सैटेलाइट भेजने के लिए दुनिया भर के SPACE एजेंसी रॉकेट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे लॉन्चिंग की कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। लेकिन हाल ही में SPACE एक्स कंपनी ने ऐसे रॉकेट बूस्टर को बनाया है जिनका फिर से इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन हमारे इसरो की टेक्नोलॉजी इन सभी टेक्नोलॉजी से चार कदम आगे निकल चुकी है। हमारा यह जेट अपने साथ किसी भी सैटेलाइट को SPACE में ले जा सकता है और साथ ही उन्हें सफलतापूर्वक लॉन्च भी कर सकता है। इसके पहले NASA ने भी अपने सैटेलाइट भेजने के लिए SPACE शटल का इस्तेमाल किया है, लेकिन इसरो जैसी ये तकनीक अभी तक उन्होंने भी हासिल नहीं की है। भारत के पास इस तकनीक के आ जाने के बाद इसरो को किसी भी सैटेलाइट की लॉन्चिंग के लिए रॉकेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन भारत जब चाहे इसका इस्तेमाल सैटेलाइट लॉन्चिंग के अलावा जंग के मैदान में भी कर सकता है। यह दुश्मनों के ऊपर ऐसे ऐसे हथियारों से हमला कर सकता है जिससे दुश्मनों का बच पाना नामुमकिन सा है। इसमें एक ऐसी मिसाइल भी लगाई जाएगी जो हाइपरसोनिक रफ्तार से अपने टारगेट को नस्तानाबूद कर सकेगी। इसमें लगाए जाने वाले डायरेक्ट एनर्जी वेपन से दुश्मन के किसी भी हिस्से में एकदम सटीकता के साथ हमला किया जा सकता है। अंतरिक्ष में ही रहने के कारण इसकी मदद से हम जब चाहें तब दुश्मन के किसी भी सैटेलाइट को निशाना बनाकर उसे तबाह कर सकते हैं। युद्ध जैसे किसी भी हालात में भारत का यह हमला हमारे पड़ोसी देश या फिर हमारे दुश्मन देश पर लगाम लगाकर उसे कुछ समय के लिए अंधा बना सकता है। अब ऐसा नहीं है कि हम इसका इस्तेमाल सिर्फ जंग जैसे हालातों में ही करेंगे दोस्तों, बल्कि इसका इस्तेमाल तो जासूसी के लिए भी किया जा सकता है। भारत की यह तीसरी आंख दुनिया के किसी भी कोने में नज़र बनाए रख सकता है। इसमें लगे एडवांस सेंसर की मदद से पृथ्वी पर होने वाली हर गतिविधियों की निगरानी रखी जा सकती है। लेकिन अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि इसरो ने इसे क्यों बनाया है, जबकि हथियार बनाने का जिम्मा तो डी आर डी ओ को सौंपा गया है। तो आपको बता दूं कि हाल ही के दिनों में डी आर डी ओ ने सफलता के साथ कई तकनीक का इस्तेमाल किया, जिसके आधार पर आज डी आर डी ओ नए नए हथियारों को बना रहा है। लेकिन इन हथियारों की मिलने वाली सफलताओं से डी आर डी ओ के ऊपर कई देशों द्वारा जासूसी करवाई जा रही है। इधर सबका ध्यान डी आर डी ओ पर था कि तब तक इसरो ने अपना काम पूरा कर दिया। इस प्रोजेक्ट को इतने सीक्रेट तरीके से आगे बढ़ाया गया था कि किसी को भी कानों कान इसकी भनक तक नहीं लगी थी। जो NASA भारत के चंद्रयान वन द्वारा की गई खोज को निहार रहा था, वो आज इसरो के साथ मिलकर काम करने का ऑफर दे रहा है। दोस्तों, इस समय भारत के वैज्ञानिक इतने तेजी से काम कर रहे हैं जिसका कोई जवाब नहीं है। इस प्रोजेक्ट से पूरी दुनिया इसरो के प्रतिभा का लोहा मान चुकी है। इसरो अब न सिर्फ SPACE में लगातार अपने मिशन को भेज रहा है, बल्कि T S T O project को करके देश को मजबूत करने में भी हमारी मदद कर रहा है। इन सभी मिशन को देखते हुए इसरो को भारत का न्यू ट्रांसफॉर्मर भी कहा जाने लगा है। दोस्तों, इसरो के वैज्ञानिक टी एस टी ओ को दो हज़ार तीस तक लॉन्च करना चाहते हैं, जिसके लिए अभी से इसरो ने इसके लॉन्चिंग की तैयारी शुरू कर दी है। अभी कुछ दिन पहले ही आपने सुना होगा कि इसरो अपने आर एल वी के रॉकेट को परीक्षण करना चाहता है। हम आपको बता दें कि वो व्हीकल भी इसी T S T O mission का हिस्सा है। ये आर एल वी एक तरह का ऑर्बिटल रिटर्न व्हीकल यानी ओ आर वी है। ऐसा ही एक लॉन्च व्हीकल अमेरिका, रूस, जापान, चीन समेत पूरी दुनिया के SPACE एजेंसियां बनाना चाहती हैं, लेकिन अभी तक किसी को भी सफलता नहीं मिली है जितनी हमारे इसरो को मिल चुकी है। इस T S T O plane में तीन तरह के इंजन लगाए जाएंगे। जैसे ही यह पंद्रह किलोमीटर की ऊंचाई पर पहुंचेगा, इसका टर्बो फैन इंजन बंद हो जाएगा। इसके बाद इसमें लगा रैम जेट इंजन चालू होगा, जो इसे काफ़ी तेज़ी से ऊपर लेकर जाएगा। फिर जैसे ही यह पच्चीस किलोमीटर की ऊंचाई पर जाएगा, तब इसके रैम जेट इंजन भी बंद हो जाएंगे और इसके रैम जेट इंजन की जगह इसका स्क्रैम जेट इंजन चालू हो जाएगा, जिससे इसकी रफ्तार मैक बारह तक पहुंच जाएगी। सोचिए दोस्तों, मैक बारह, इतनी रफ्तार कोई थोड़ी मोड़ी रफ्तार नहीं होती दोस्तों।
अगर इस रफ्तार से दुश्मन पर हमला कर दिया जाए तो जिस क्षेत्र में हमला होगा वो क्षेत्र पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। साथ ही दुश्मन को पता भी नहीं लग पाएगा कि किस तरफ से हमला हुआ है। सोचिए दोस्तों, मैक बारह। इसरो आज पूरी तरह से कमर कस चुका है भारत को सुपर पावर बनाने का, चाहे वो भारत को चांद पर पहुंचाना हो या फिर सुपर पावर की कुर्सी पर। ऐसा लगता है कि इसरो ने ठान ली है कि अब कुछ सालों बाद हमारा भारत सुपर पावर बने। ऐसे में दोस्तों इसरो के वैज्ञानिकों की कड़ी मेहनत के लिए इस वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना तो बनता है। आप ही सोचिए दोस्तों, बनता है या नहीं बनता। खैर, इस वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो।